आज हम जानेंगे मर्क्यूरी यानी कि बुध ग्रह के बारे में कुछ नया, कुछ रोचक। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस चैनल पर आपको ज्ञान से भरपूर मज़ेदार वीडियोस देखने को मिलती रहेंगी। Mrecury planet या बुध ग्रह हमारे सोलर सिस्टम का सबसे छोटा ग्रह है और यह सन से सबसे करीब का प्लेनेट है। सबसे पहले Mrecury planet को सेवनटीन सेंचुरी में गैलीलियो ने अपनी ही बनाई टेलीस्कोप से देखा था। उस समय गैलीलियो की टेलीस्कोप इतनी पावरफुल नहीं थी, इसलिए गैलीलियो ज़्यादा कुछ नहीं देख पाए थे। प्राचीन रोम के लोग बुध ग्रह को देवताओं का संदेशवाहक मानते थे, क्योंकि यह अंतरिक्ष में काफ़ी तेज़ी से गति करता है। अगर पृथ्वी से बुध ग्रह को नंगी आंखों से देखना हो तो सूर्य उगने के ठीक पहले और सूर्य डूबने के ठीक बाद देखा जा सकता है। बुध ग्रह का आकार शनि के उपग्रह टाइटन और बृहस्पति के उपग्रह गैनीमीड से थोड़ा सा छोटा है। वैसे तो प्लूटो भी बुध ग्रह से छोटा है, पर अब वैज्ञानिक प्लूटो ग्रह को नहीं मानते, उसे बौने ग्रहों का दर्जा दे दिया गया है। बुध ग्रह के तापमान की बात करें तो बुध ग्रह के दिन के और रात के तापमान में भारी अंतर पाया जाता है। बुध ग्रह का दिन का तापमान 450 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच जाता है, जबकि रात का तापमान 0 डिग्री से कई नीचे माइनस एक सौ छिहत्तर डिग्री सेल्सियस तक गिर जाता है। बुध ग्रह के दो साल तीन दिन में होते हैं, मतलब कि बुध ग्रह सूर्य के दो चक्कर लगाने में अपनी ही दूरी पर तीन बार घूम लेता है। लेकिन उन्नीस सौ बासठ तक यह माना जाता था कि बुध ग्रह का एक दिन का समय और एक वर्ष का समय बराबर है, लेकिन यह गलत है। बुध ग्रह सूर्य की परिक्रमा अंडाकार पथ पर करता है, जैसा कि आप चित्र में देख सकते हैं। इसकी सूर्य से निकटतम दूरी लगभग चार करोड़ साठ लाख किलोमीटर है, जबकि अधिकतम दूरी सात करोड़ किलोमीटर तक की है। ऑर्बिट पीरियड यानी कि सन का चक्कर लगाने का समय अट्ठासी दिन का है और सन के चक्कर लगाने की स्पीड 47.36 किलोमीटर पर सेकंड की है। बुध ग्रह सूर्य का चक्कर सभी प्लेनेट में सबसे तेज गति में लगाता है। बुध ग्रह की संरचना के बारे में बात करें तो बुध ग्रह 30% सिलिकेट और 70% मेटल से बना हुआ है। बुध ग्रह पर बहुत ज़्यादा बड़े-बड़े गड्ढे देखे गए हैं। ये सैकड़ों किलोमीटर तक चौड़े और तीन-तीन किलोमीटर तक गहरे पाए गए हैं। सबसे बड़े गड्ढे की बात करें तो उसका नाम कैलोरिस बेसिन है, जो बुध ग्रह का 1550 किलोमीटर का डायमीटर कवर करता है। बुध ग्रह का वातावरण स्थिर नहीं है। इसके इर्द गिर्द वायुमंडल की कोई विशेष परत भी नहीं है। जो थोड़े बहुत परमाणु और वायु होने के कारण इसके दायरे में आ भी जाते हैं तो वह बुध के बहुत गर्म होने के कारण जल्द ही उड़कर अंतरिक्ष में चले जाते हैं, जिसके कारण इसका वातावरण कभी स्थिर नहीं रहता है। अब बात करते हैं Mrecury planet पर भेजे गए सैटेलाइट के बारे में। सूर्य के करीब होने के कारण इसे पृथ्वी से देखने में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होती है।
वैसे हमारे वैज्ञानिकों ने Mrecury planet पर अभी तक दो सैटेलाइट भेजे हैं, जिसमें से पहला मारिना टेन है जो 1973 में भेजा गया था। इसने बुध ग्रह के सरफेस का 45 परसेंट नक्शा बनाया था और वहां से कुछ इमेजेस प्रोवाइड की थी जिन्हें हम सब ने देखा था। अब बात करते हैं दूसरे सैटेलाइट के बारे में जिसका नाम है मैसेंजर, यानी Mrecury planet पर नासा का दूसरा मिशन। मैसेंजर यानी कि Mercury surface space environmental geochemistry and ranging. इसने उस हिस्से का मैप बनाया जो मारिना टेन नहीं बना पाया था। मैसेंजर दो साल पहले 30 अप्रैल 2015 को बुध की सतह पर क्रैश हो गया था। अब हम बात करते हैं भविष्य में होने वाले मिशन के बारे में। इस साल यानी कि अक्टूबर 2018 को एक मिशन भेजा जाएगा जिसका नाम है बैपी कोलंबो 2018। यह यूरोपियन स्पेस एजेंसी और जापान का जॉइंट मिशन है जो अक्टूबर 2018 में लॉन्च होगा और यह 2025 तक बुध ग्रह यानी कि Mrecury planet पर पहुंच जाएगा। दोस्तों, आपको ये जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। कुछ ज्ञान।